So guys, कल Big Boss के गर के अंदर हुई चाहत की fight सभी घरवलों के साथ दरसल हुआ कोछ ऐसा था कि चाहत ने अविनाश से कहा के देख बहुत टैम हो गया है और अब मुझे बहुत भूक लग रही है तो मुझे प्लीस खाना दे मैं अपने लिए बना लूँगी जिसके बाद तो विनाश चाहत को राशन दे देता है जिसके बाद चाहत गैस चालू करके अपने लिखाना बनाना लग जाती है फिर ये सारी चीजे रज़त देखकर सबको कहता है कि मैं उससे लड़ना नहीं चाता तो प्लीस जाकर उसको बोलो कि गैस ना चालू करे फिर वापर सभी घरवाले आजाते हैं और फिर चुम कहती है कि नहीं गैस तो चालू नहीं होगी और कोई खाना नहीं खाएगा फिर चाहत भी कहती है कि मुझे भूक लग रही है तो मैं अपने लिखाना जरूर बनाऊंगी और बस इसी बात को लेकर चुम और चाहत दोनों के बीच में काफी आर्गुमेंट हो जाती है और फिर चुम गैस बंद करके उसके बरतनों को अपने हाथ में ले लेती है जिसके बाद तो चाहत रोने लग जाती है और चुम के साथ फाइट करती है और फिर गैस के बरतनों को लेकर काफी लड़ाए होती है दोनों एक दूसरे के साथ फिसिकल भी होते हैं जिस पर फिर चाहत काफी रोने लग जाती है और जोड़ों से चिलाने लग जाती है तो दूसरी और रजट भी गैस के बर्नर को लेकर उसको छुपा देता है यहाँ पर चुम चाहत को काफी टफ फाइट देती है मगर चाहत इतनी बुरी तरीके से चिला रही थी आकर का चुम को इस पाइट से उतर नहीं पड़ा और उसने फिर लास्ट में बर्तन दे दिये जिसके बाद चाहत ने कहा कि गैस के बर्नर रही है तो वो शिल्पा जी के पास जाकर कहती है कि देखो मैडम ये सबी मेरे साथ क्या कर रहे है तो शिल्पा भी चाहत पे बड़क जाती है और कहती है कि मैं इस डिस्केशन के अंदर उतरना नहीं चाती क्योंकि तूने मेरा साथ नहीं दिया था तो शिल्पा और चाहत इन दोलों के बिच में भी काफी आर्गुमेंट होती है और फिर लास्ट में रजट भी चाहत से फैड़ अब हो जाता है और वो भी गैस के बर्नर चाहत को लाकर दे रहे है गैस यहाँ पर चाहत गलत नहीं थी मगर जो एक्टिंग वो घर के अंदर कर रहे थी वो काफी गलत थी आपका इसको पर क्या ओपीनियन है हमें कमेंट करके जरूर बताइए